जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और तैयारी में मस्त होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यह पेपर एसएससी जीडी का प्रीवियस ईयर का पेपर है, यानी जो आपकी पिछली भर्तियाँ एसएससी जीडी की निकली हुई थी उसका यह पूरा आंसर की है। तो आज हम रीजनिंग के सेक्शन को या रीजनिंग के पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं। ये आप साफ-साफ इसमें देख सकते हो, एग्जाम डेट दिया गया है, एग्जाम टाइम दोपहर की शिफ्ट का यह पेपर है। सब्जेक्ट में आप देख सकते हो कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन 2022। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एसएससी जीडी के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। यह रहा रीजनिंग का पहला प्रश्न, और ध्यान रखना आपका हिंदी और रीजनिंग ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें आप 20 में से 20 अंक ले सकते हो। मैथ में मैथ में भी ले सकते हो, लेकिन रीजनिंग हिंदी में आसानी से ले सकते हो। रीजनिंग में तो ले ही सकते हो, उसमें कोई ऐसा वो नहीं है दो राय कि आप रीजनिंग में नहीं ले सकते। तो चलिए दोस्तों, पहला है ये है रीजनिंग का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है आपका आकृति वाला है, और जो आपकी ये बड़ी सी आकृति दी गई है इसमें आपकी एक आकृति छुपी हुई है जो कि आपके ऑप्शन में दी गई है। तो कौन सी आकृति छुपी हुई है वो आपको बताना है और घुमाने की अनुमति नहीं है। तो आप देखोगे कि आपका ऑप्शन 4 वाली आकृति छिपी हुई है, कहाँ पर है, ये रही आपकी यहाँ से, ये है आपकी यहाँ से। मोबाइल में क्या है कि आपका थोड़ा उतना अच्छे से नहीं आ पाएगा, लेकिन फिर भी मैं प्रयास कर रहा हूँ। ये देखो, ये है आपकी आकृति। तो ऑप्शन 4 ही आपका बिल्कुल सही होने वाला है। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, और अगला प्रश्न है आपका सीरीज वाला। ठीक है, तो बढ़िया ही आसानी से सॉल्व करेंगे और थोड़ा स्पीड में सॉल्व करेंगे, क्योंकि आपको टाइम भी वहाँ एक घंटे का मिलने वाला है। तो जल्दी से जल्दी इसको सॉल्व करना है। देखो आसान तरीके से, जी का एफ हो गया, तो जी से एफ मतलब वन प्लस हो गया, तो एफ में भी वन प्लस होगा, तो एफ आता है छः पर, छः में एक जोड़ेंगे हो जाएगा, सॉरी एक मिनट, जी का एफ हो गया यानी माइनस वन हो गया, जी आता है सात पर, एफ आता है सिक्स पर, तो एफ में से माइनस वन होगा तो बचेगा आपका ई, ई आ गया। उसके बाद देखो अगला अक्षर पी का क्यू हो गया, तो पी आता है सोलह पर, क्यू आता है सत्रह पर, यानी प्लस वन हो गया। तो क्यू में प्लस वन करेंगे तो सत्रह में एक जोड़ोगे तो हो जाएगा अठारह। ठीक है, तीसरा अक्षर चेक करो, क्यू का हो गया आर, तो क्यू आता है सत्रह पर, आर आता है अठारह पर, तो प्लस वन हो गया। तो आर में भी हम प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा आपका एस, यानी आर अठारह पर, अठारह में एक जोड़ोगे तो हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस पे आता है एस। तो ई आर एस किस ऑप्शन में है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ऑप्शन थ्री में है। ऑप्शन थ्री ही आपका पूरा सही होगा। इसके अलावा आगे अगर आप चाहो तो एक अक्षर और चेक कर सकते हो, लेकिन चेक करने का कोई मतलब नहीं बनता। क्या है कि आपको ऑप्शन पता चल गया कि ऑप्शन थ्री सही है बस, क्योंकि वहाँ पर आपको टाइम बचाना है, पूरा सॉल्व करने के चक्कर में नहीं पड़े रहना। अगला प्रश्न आकृति वाला है, बस ये वाला और आकृति का है, फिर नहीं है। समझ लो इसको, बड़े ध्यान से इसको देखना। देखो इसमें अगर आप देखो पहले में प्लस है, दूसरे में गुणा का निशान है, फिर आप नीचे देखो प्लस है गुणा है, तो अब किसकी बारी है, प्लस की। प्लस कहाँ आएगा, प्लस आएगा आपका ऊपर की ओर, ठीक है। तो किस ऑप्शन में, ऑप्शन वन में तो नहीं है, ऑप्शन थ्री में, ऑप्शन फोर में भी नहीं है, अब केवल ऑप्शन टू में है और ऑप्शन थ्री में है। तो आप देखोगे कि आपके जो तीर के निशान है यहाँ पर पहले पाँच थे, फिर चार हो गए, फिर तीन हो गए और फिर दो हो गए और इस साइड है वो, ठीक है। लेकिन आपका ऑप्शन थ्री में वो इस साइड है, तो ऑप्शन थ्री आपका गलत हो जाएगा, ऑप्शन टू ही आपका बिल्कुल सही है। अगला देखो, अब कोई दिक्कत नहीं, अब तो आपको अच्छे समझ में आएगा, क्योंकि आपका सीरीज वाला सॉरी आकृति वाला प्रश्न था तो मोबाइल में उतना नहीं बन पा रहा था। देखो इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है। पहले लिखा है आपका छिहत्तर, तो हम छिहत्तर लिख देंगे, और फिर लिखा है पी, तो पी का अर्थ है जोड़, तो हम यहाँ प्लस कर देंगे। फिर बयालीस लिखा है, हम बयालीस लिख देंगे। बयालीस के बाद फिर है एस, तो एस का अर्थ है भाग, तो यहाँ पर भाग बटे में छः कर देंगे। उसके बाद है आपका छः के बाद है क्यू, तो क्यू का अर्थ है आपका घटाना, तो यहाँ माइनस का चिन्ह लगा देंगे और बाईस लिख देंगे। बाईस के बाद फिर आपका पी, तो पी का अर्थ है क्या है, पी का अर्थ है जोड़, तो हम प्लस का निशान लगा देंगे। उसके बाद आपका कोष्टक है, कोष्टक में आपका आठ है और आर, तो आर का क्या मतलब है, आर कहाँ पर है, पी आर का अर्थ है गुणा, तो हम यहाँ गुणा का निशान लगाएंगे और पंद्रह, ठीक है। ये आपका समीकरण बन चुका है, तो हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम इसी को सॉल्व कर लेते हैं कोष्टक वाले को। तो पंद्रह अट्ठे कितना होता है, पंद्रह अट्ठे होता है आपका एक सौ बीस, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा एक सौ बीस, पंद्रह गुणा आठ में पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, उसके बाद छः कम छः, छः सात कितना हुआ बयालीस हो जाएगा, ठीक है। और छिहत्तर और सात कितना होता है, छिहत्तर, एक मिनट, छिहत्तर और सात कितना होता है आपका, छिहत्तर सात होता है आपका तिरासी, कितना होता है छिहत्तर और सात होता है आपका ये तिरासी, इतना सॉल्व हो गया, ठीक है। तिरासी आपका प्लस का है और एक सौ बीस प्लस का है, तो तिरासी और एक सौ बीस जुड़ जाएंगे तो कितने हो जाएंगे आपके तीन और आठ दो दस, हाँ से लगी एक और आपका दो सौ तीन हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे दो सौ तीन। दो सौ तीन में से ये आपके माइनस बाईस होंगे तो आपका एक सौ इक्यासी आ जाएगा। तो ऑप्शन वन ही आपका बिल्कुल सही है। अगला देखो, अगला प्रश्न है, ये भी आसान प्रश्न है। देखो जीरो को उसने चौंसठ लिख दिया, फाइव को उसने बयालीस लिख दिया, तो इलेवन को क्या लिखा जाएगा। देखो क्या लॉजिक लगा है, मैं आपको बड़ी थोड़ा और जूम कर लेते हैं।
अब सही है। देखो क्या लॉजिक लगा है इसमें कि आपका जो जीरो है तो जेड कितने पे आता है, छब्बीस पे आता है, ई कितने पे आता है, पाँच पर, आर अठारह पर, ओ पंद्रह पर, ओ पंद्रह पर। तो हम इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा। वैसे ही आपका फाइव, तो फाइव कितने मतलब एफ कितने पे आता है, छः पर, आई नौ पर, बी पाँच पर, बी सॉरी बी बाईस पर आता है और ई आपका पाँच पे आता है। इनको जोड़ोगे तो आपका बयालीस आ जाएगा। वैसे ही इलेवन, तो ई आता है पाँच पर, एल आता है बारह पर, ई आता है पाँच पर, बी आता है बाईस पर, ई आता है पाँच पर, एन आता है चौदह पर। जब हम इनको जोड़ देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री आ जाएगा। तो ऑप्शन वन ही आपका बिल्कुल सही है। समझ में आ गया। अगला देखो, अगला प्रश्न है दर्पण प्रतिबिंब वाला, और देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। जो आपकी ये दिए गए हैं अक्षर, इसको हम दाईं ओर पलटेंगे तो आपका जब दाईं ओर पलट दोगे तो आर आपका सबसे लास्ट में जाएगा और कुछ इस प्रकार से बनेगा क्योंकि वो पलट जाएगा, और एफ आपका ऐसा बन जाएगा, और आपका जो पाँच है वो कैसा बनेगा, पाँच बन जाएगा आपका ऐसा, ठीक है, एम बन जाएगा आपका ऐसा। और अगर आपको ऐसा नहीं बनाना है तो देख लो क्या मिस्टेक दिखाता हूँ मैं। देखो ऑप्शन वन में अगर आप देखोगे बड़े गौर से तो इसमें देखो ये पाँच उल्टा बना हुआ है, पाँच ये उल्टा आपका बना है, इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया। और आपका ये देखो इसमें ये जी उल्टा भाग रहा है, देखो इस साइड है, तो इसलिए ऑप्शन वन तो आपका गलत हो जाएगा। दूसरा देखो, दूसरे ऑप्शन में क्या है कि उसने आर को उल्टा कर दिया, देखो ये आर उल्टा कर दिया ना, तो इसलिए ये भी गलत हो जाएगा। तीसरे ऑप्शन में अगर आप देखोगे तो इसमें देखो उसने क्या कर दिया, एफ को उल्टा कर दिया, तो ये भी गलत हो जाएगा। दूसरे में भी उसने एफ को उल्टा कर दिया तो गलत हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन फोर ही बिल्कुल सही हो जाएगा। समझ में आ गया। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न है देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पढ़ने में आपको टाइम बर्बाद नहीं करना कि आप ये पढ़ते रहो, बिल्कुल नहीं पढ़ना इसको, सीधा सा देखो, सीधा सा देखो इसमें कैसे सॉल्व करना है। देखो एस एस सभी में है पांचों में, तो हम एस एस को काट देंगे। एक मिनट ब्लर हो गया, एक मिनट एक मिनट, हाँ आप देखो एस एस सभी में हम काट देंगे सभी को, फिर ब्लर हो गया यार, मोबाइल का भी बड़ा टेंशन है, रुक जाओ, अब अब हो जाने ब्लर। देखो एस एस को काट देंगे, कट गया। फिर आपका टी टी है, हम इस टी टी को भी निपटा देंगे, मतलब काट देंगे, ठीक है। फिर आप देखो आर है, आर है, ए है, आई है, आर है, तो पहले कौन आता है, पहले आता है ए। ए कितने पर है, तीन पर है, ए हमने तीन लिख दिया। उसके बाद फिर आपका ए के बाद आता है आई, आई कितने पर है, चार पर है, हमने इसको चार लिख दिया। उसके बाद फिर बचा आर आर, तो आर आर हम काट देंगे इनको, उसके बाद फिर आगे के अक्षर हैं ए आई ई, तो भैया पहले आएगा ए तो वो है एक पर, फिर आएगा ई तो वो है पाँच पर, और आई तो आई है दो पर। तीन सौ इकतालीस बावन किस ऑप्शन में? इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ऑप्शन फोर में है। ठीक है, तीन सौ इकतालीस बावन ऑप्शन फोर, तीन सौ इकतालीस बावन ऑप्शन फोर। अगला देखो, अगला प्रश्न है, देखो यहाँ भी आपको पढ़ने में टाइम बर्बाद नहीं करना है कि आप ये पढ़ते रहो, कुछ नहीं, सीधा सा यहाँ सिंपल सा लॉजिक देखो, यही होती है कैलकुलेशन तेज करने की। वो आप सोचो कि लगे रहो उसमें, पढ़ो घंटा भरो फिर करो तो बहुत टाइम जाएगा। सीधा सा प्रश्न देखो और लॉजिक क्या लगा है देखो, आपका चालीस में से अगर आप दस घटाओगे तो कितना बचेगा तीस, और तीस का गुणा आप पाँच में करोगे तो पाँच ये पंद्रह आपका डेढ़ सौ हो जाएगा। वैसे ही पैंसठ में से आप पैंतीस घटाओगे तो कितना बचेगा आपका तीस बचेगा, और तीस का गुणा हम पाँच में करेंगे तो आपका ये डेढ़ सौ आ जाएगा। तो देखो दूसरे में भी डेढ़ सौ आ गया। अब आपको देखना किस ऑप्शन में ऐसा ही लॉजिक लगा है, तो ऑप्शन थ्री अगर आप देखोगे तो ऑप्शन थ्री में यही लॉजिक लगा है। पचपन में से दस घटाएंगे तो कितना बचेगा पैंतालीस, और पैंतालीस का गुणा अगर आप पाँच में करोगे, पचम पच्चीस की पाँच हासिल लेंगे दो, पाँच चौके बीस दो, बाईस, दो सौ पच्चीस, यानी ऑप्शन थ्री में यही लॉजिक लगा है, तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही होगा। समझ में आ गया। अगला देखो, अगला प्रश्न क्रम व्यवस्था वाला है और इसको भी देखो बड़ी आसानी से सॉल्व करेंगे। अब ठीक है, ठीक है, तो प्रश्न को पढ़ेंगे हम। छह मित्र अमन, विप्लव, चिरंतन, दिव्या, एलिजाबेथ और फिरोज एक वृत्ताकार मेज के परितः मेज के केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। तो भैया छह व्यक्ति हैं और एक वृत्ताकार मेज है, तो ये रहे आपके वृत्ताकार मेज और छह व्यक्ति हैं, तो ये भैया आपकी छह डंडी हो गई। ठीक है, और कहाँ देख रहे हैं, केंद्र की ओर देख रहे हैं। ठीक है, जब आप मान चलो यहाँ पर बैठोगे तो आपका जो दायां होगा वो उन्हीं का दायां होगा। ठीक है, मान चलो आप यहाँ पर बैठ गए तो ये आपका राइट हो जाएगा, ये आपका लेफ्ट हो जाएगा। समझ में आ गया। ठीक है, मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूँ, एक्स्ट्रा में लिख गया जो, ये मिटा दिया। ठीक है, अब देखो प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है अपन को। प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे, इसको थोड़ा और पतला कर लेते हैं। देखो वो कह रहा है यहाँ से अमन विप्लव के बाईं ओर तीसरे स्थान पर है। अमन विप्लव, तो विप्लव को हम यहाँ बिठा देते हैं, तीसरे स्थान पर है, एक दो तीन, तो भैया आपका अमन यहाँ पर बैठ जाएगा। क्लियर हो गया। फिर आगे पढ़ो, फिर कह रहा है चिरंतन अमन के ठीक बगल में है, तो अमन के ठीक बगल में है तो भैया चिरंतन जी को यहाँ पर बिठा दो, हम हमने यहाँ पर बिठा दिया, ये चिरंतन आपका बैठ गया। अब आगे देखो, ठीक है, फिर कह रहा है यहाँ से एलिजाबेथ दिव्या के दाईं ओर दूसरे स्थान पर है। एलिजाबेथ दिव्या के दाईं ओर दूसरे स्थान पर, तो अगर हम दिव्या को इधर बिठाएंगे, ठीक है, तो दाईं ओर एक दो एलिजाबेथ आपकी यहाँ पर बैठ जाएगी। क्लियर हो गया। फिर आप देखो यहाँ से चिरंतन दिव्या के ठीक बगल में नहीं है, तो भैया चिरंतन दिव्या के ठीक बगल में नहीं है, बिल्कुल नहीं है। फिर आप देखो कह रहा है अमन के बाईं ओर से देखने पर बचा एक व्यक्ति, कौन बचा है? फिरोज बता बचा है, तो फिरोज आपका यहाँ पर बैठ जाएगा। अब देखो वो कह रहा है अमन के बाईं ओर से देखने पर, ठीक है, अमन का बाईं ओर इस साइड, बाईं ओर से देखने पर अमन और विप्लव के बीच में कौन बैठा है? तो ये रहा अमन और ये रहा विप्लव, इसके बीच में आपका ये चिरंतन बैठा है और ये एलिजाबेथ बैठी है, तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला प्रश्न है सीरीज वाला है, सीरीज वाला समझ लो जो भी समझना हो, ठीक है। तो देखो इसको क्या कैसे इसको सॉल्व करना है, क्या लॉजिक लगा है इसमें। इसमें आपका लॉजिक यह लगा है कि आपका भैया बी का डब्लू हो गया, तो कैसे हो गया बी का डब्लू? तो भैया बी का अपोजिट क्या होता है? वाई होता है, और वाई में से दो माइनस करोगे तो आपका डब्लू आ जाएगा, मतलब अपोजिट कर दिया और माइनस माइनस दो कर दिया। वैसे ही इसमें किया है, एफ का एस कर दिया, यानी एफ का अपोजिट कितना होता है? एफ का अपोजिट होता है यू, और यू में से माइनस टू करोगे तो आपका आ जाएगा एस। तो वैसे हम इसमें करेंगे, के का अपोजिट क्या होता है? के का अपोजिट होता है आपका पी, और पी में से अगर आप माइनस टू करोगे तो आ जाएगा आपका एन। किस ऑप्शन में है? इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ऑप्शन वन ही बिल्कुल सही होगा। समझ में आ गया। अगला देख लो, अगला प्रश्न फिर क्रम व्यवस्था वाला है और इसको सॉल्व करते हैं आसानी से, थोड़ा और जूम कर लेते हैं, अब ठीक है। देखो कह रहा है आठ सहकर्मी A B C D E F G H एक वृत्ताकार स्थिति में केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। ठीक है, तो भैया पहले हम बना लेंगे एक वृत्ताकार मेज, ये मेज बन गई, और व्यक्ति हैं, सॉरी व्यक्ति हैं आपके कितने? आठ व्यक्ति हैं आपके आठ। ठीक है, क्लियर हो गया, एक वृत्ताकार मेज होगी और आठ आपकी बैठकें हो गई। अब प्रश्न को करते हैं, यहाँ से देखो वो कह रहा है जी डी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, जी डी के बाईं ओर, तो डी को अगर हम यहाँ बैठाएंगे तो एक दो तीन जी आपका यहाँ पर बैठ जाएगा। जी डी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, बैठ गया। फिर कह रहा है ई जी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, ई जी के बाईं ओर, एक दो तीन, ई आपका यहाँ पर बैठ जाएगा, ई जी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। फिर कह रहा है एच डी के दाईं ओर ठीक बगल में है, एच डी के दाईं ओर ठीक बगल में है, तो भैया आपका जो एच है वो आपका कहाँ पर बैठ जाएगा? यहाँ पर बैठ जाएगा, दाईं ओर ठीक बगल में। फिर कह रहा है बी ई के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, बी ई के दाईं ओर, तो यहाँ पर दूसरे स्थान पर बैठ जाएगा बी। फिर है आपका यहाँ से एफ ई के ठीक बगल में है, एफ ई के ठीक बगल में, तो एफ यहाँ बैठ जाएगा। फिर कह रहा है एफ सी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, एफ सी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। तो भैया सी को अगर हम यहाँ बैठाएंगे तभी तो आपका एफ बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठेगा। बचा आपका एक, बचा कौन सा है आपका, बचा है आपका ए, तो ए यहाँ पर बैठ जाएगा। तो आठों के आठ व्यक्ति आपके बैठ चुके हैं। अब प्रश्न में देखो क्या कह रहा है वो, प्रश्न में कह रहा है डी के बाईं ओर ठीक बगल में कौन है, तो डी के बाईं ओर ठीक बगल में आपका ये ए बैठा है, तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा, ए। समझ में आ गया। अगला देखो, अगला प्रश्न है, देखो इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है। देखो वो कह रहा है एडवाइस को उसने ए लिख दिया, बिलोंग को उसने ए वाला लिख दिया, तो वेटर को क्या लिखा जाएगा, तो किस लॉजिक से लिखा है देखो। तो भैया उसने आगे के जो ये तीन अक्षर हैं ए डी बी, उसको उसने उल्टा लिख दिया, क्या लिख दिया, बी डी ए लिख दिया। वैसे ही उसने इसमें भी वही किया है, बी ई एल, आगे के तीन अक्षर को उठा के उल्टे क्रम में लिख दिया। तो वैसे ही हम इसमें करेंगे, आगे के तीन अक्षर उठाएंगे और इसको उल्टे क्रम में लिख देंगे। तो पहले आएगा टी, फिर आएगा ई, फिर आएगा बी, ठीक है। तो टी ई बी किस ऑप्शन में, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ऑप्शन थ्री ही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और बाकी की जो पीछे के तीन अक्षर बचे उसमें भी उसने यही फॉर्मूला अपनाया है कि उसने उल्टे क्रम में लिख दिया, आई सी ई को उसने लिख दिया ई सी ई। तो वैसे ही हम इसमें करेंगे कि टी ई आर को लिख देंगे R E T, R E T, तो ये ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखो, अगला प्रश्न कथन निष्कर्ष वाला है। इसमें मैं कई बार बताया कि पूरा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, कथन पढ़ो, निष्कर्ष पढ़ो और ऑप्शन देखो। तो देखो वो कह रहा है सभी बोतल कप हैं, कथन है सभी बोतल, सभी बोतल क्या है, क्या है, दूसरा कलर ले लो, सभी बोतल क्या है, कप है। क्लियर हो गया। सभी कप प्लेट है, सभी कप क्या है, क्या है, सभी कप क्या है, प्लेट है। दूसरा कलर ले लेते हैं, सभी कप प्लेट है। फिर कह रहा है कुछ प्लेट मेज है, कुछ प्लेट, ये जो कुछ प्लेट हैं ये क्या है, ये आपकी यहाँ पर मेज है। समझ में आ गया पूरा कथन। अब इसका निष्कर्ष देखो भाई साहब, निष्कर्ष कह रहा है कुछ कप बोतल है। क्या कुछ कप बोतल है? बिल्कुल, ये आपका कप वाला सर्कल है, ये आपका बोतल वाला सर्कल है, उसी के अंदर है, तो कुछ कप बोतल बिल्कुल है आपका। तो पहला निष्कर्ष सही है। दूसरा देखो, कुछ कप प्लेट है, क्या कुछ कप प्लेट है? तो भैया आपका ये रहा कप वाला सर्कल, सॉरी ये रहा आपका कप वाला सर्कल, ये रहा आपका प्लेट वाला सर्कल। तो क्या कुछ का प्लेट है? बिल्कुल है आपका, तो दूसरा निष्कर्ष सही हो गया। तीसरा देखो, फिर कह रहा कुछ मेज प्लेट है, क्या कुछ मेज प्लेट है? बिल्कुल, ये आपका प्लेट वाला सर्कल है, ये आपका मेज वाला सर्कल है, तो ये आपका कुछ ही तो है, ये कुछ ही तो है, तो कुछ मेज प्लेट है, ये भी सही हो जाएगा। मतलब आपके तीनों निष्कर्ष सही है, यानी सभी निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला प्रश्न ब्लड रिलेशन का है, और देखो इसको कितनी आसान भाषा में मैं सॉल्व करूंगा, मैं नहीं हम हम सब मिलकर सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखो क्या कह रहा है प्रश्न में, थोड़ा इसको ऊपर को ले लो, एक मिनट एक मिनट, हाँ आप सही है। देखो उसने पूछा है जे एस से किस प्रकार संबंधित है, तो पी एंड जे का मतलब क्या है, माइनस का मतलब है क्या, ये है जी एच की पुत्री है, यानी पी जे की पुत्री है, पी किसकी पुत्री है, जे की पुत्री है, तो पी महिला है तो मैं माइनस कर दूंगा, अगर पुरुष होगा तो प्लस कर दूंगा, तो पी जे की पुत्री है, ठीक है। फिर कह रहा है प्लस, तो प्लस का अर्थ है यहाँ से जी एच की बहन है, यानी जे जो है, जे जो है वो किसकी बहन है, जे आपका डी की बहन है, तो ये माइनस हो जाएगी क्योंकि महिला है, बहन है। फिर है आपका भाग, तो भाग का क्या अर्थ है, भाग का अर्थ है जी एच का पुत्र है, यानी डी जो है वो एस का पुत्र है, किसका पुत्र है, एस का पुत्र है, तो इसको हम प्लस कर देंगे क्योंकि ये पुरुष है। ये आपका समीकरण पूरा बन चुका है। अब कह रहा है जे एस से किस प्रकार संबंधित है, तो भैया जे आपका महिला है, डी आपका पुरुष है, जे और डी भाई बहन है, जिसमें जे बहन है, डी भाई है, ठीक है। और आपका उसने पूछा जे एस से किस प्रकार संबंधित है, तो जे एस की क्या है, पुत्री है। ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। जे बहन है, डी क्या है, भाई है, जे और डी भाई बहन है, और उसका माता या पिता कौन है, एस है, ठीक है। तो आपको क्या हो जाएगी, उसकी पुत्री ही हो जाएगी, और डी क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा। अगला देखो, अगला प्रश्न है सीरीज वाला, और देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। एफ का हो गया जी, तो एफ का जी कैसे हो गया कि एफ आता है छः पर, जी आता है सात पर, एक प्लस। जी का हो गया जे, तो कितना हो गया तीन प्लस। जे का हो गया ओ, तो क्या कितना हो गया पाँच प्लस। तो अब समझ में आया क्या लॉजिक लगा कि आपके प्राइम नंबर हैं, जैसे कि एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस इक्कीस, ये सब आपके प्राइम नंबर कहलाते हैं। तो अब किसकी बारी आएगी, एक तीन पाँच सात की बारी आएगी। तो ओ आता है पंद्रह, पंद्रह पे हम सात जोड़ेंगे तो हो जाएगा बाईस, बाईस पे आता है बी, क्या आता है बी।
तो बी किस ऑप्शन में है? इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, दो ऑप्शन में। तो अगला चेक करेंगे, जेड का ए हो गया, ए का जेड हो गया, जेड का ए हो गया, तो ए का क्या होगा? जेड होगा, ठीक है। बी जेड क्या होगा? जेड होगा। तो बी जेड ऑप्शन फोर में है, तो ऑप्शन टू भी गलत हो जाएगा, ऑप्शन फोर ही सही हो जाएगा। समझ में आ गया। अगला देखो, अगला प्रश्न है सीरीज वाला फिर से। तो देखो इसमें क्या लॉजिक लगा है, छप्पन हज़ार में हम चार से भाग देंगे तो आपका चौदह हज़ार आ जाएगा। चौदह हज़ार में हम चार से भाग देंगे तो अट्ठाईस सौ आ जाएगा। अट्ठाईस सौ में हम चार से भाग देंगे तो सात सौ आ जाएगा। तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला प्रश्न मैथमेटिकल ऑपरेशन वाला है और देखो इसको सॉल्व करते हैं। प्लस की जगह गुणा कर देना, गुणा की जगह प्लस। एग्जाम में एक एक ऑप्शन चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑप्शन फोर से करते हैं। बयालीस लिखा है, बयालीस लिख दिए, प्लस की जगह क्या करना है, गुणा करना है। चौदह लिखा है, चौदह लिख दिए, भागे अट्ठाईस है, अट्ठाईस कर दिए। अट्ठाईस के बाद फिर आपका गुणा है यानी प्लस करना है, अंठानवे माइनस चौदह बराबर में एक सौ पाँच आना चाहिए। तो भैया ये आपका ये समीकरण बन गया है और हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे भाग को, तो चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, दो एकम दो, इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस बार गया और इक्कीस और अंठानवे प्लस हो जाएंगे तो हम प्लस करेंगे, आठ और एक नौ हो जाएगा, नौ दो ग्यारह हो जाएंगे, एक सौ उन्नीस हो गए, एक सौ उन्नीस में से माइनस चौदह जाएंगे तो एक सौ पाँच आ जाएंगे, यानी ऑप्शन फोर ही बिल्कुल सही है। अगला देखो, अगला प्रश्न फलक वाला है और फलक वाले प्रश्न में बड़े ध्यान से देखना क्योंकि जो न्यू कैंडिडेट हैं होते हैं उनको डाउट रहता है और पुराने होते हैं वो आसानी से समझ जाते हैं। तो देखिए उसने के के दर्शाने वाले फलक के विपरीत फलक पूछा है, तो के के विपरीत आपको बताना है कि कौन सा फलक, कौन सा अक्षर आएगा। तो अगर आप गौर से देखोगे तो इसमें एच है, इसमें भी आपका एच है, इसमें आई है, इसमें भी आई है। जब दोनों संख्याएं समान होती हैं तो ये आपस में कट जाती हैं, ये आपस में कट जाएंगी। तो, तो भैया आपका के का विपरीत क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। इस नियम को उभयनिष्ठ नियम कहते हैं, ठीक है। तो के का विपरीत क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपका सीरीज वाला, और सीरीज वाले में कुछ भी ना आए तो सीधा सा मतलब है कि इनका बीच का अंतर निकालो। तो ग्यारह और तैंतीस का अंतर कितना होता है, बाईस होता है। तैंतीस और छियासठ का अंतर कितना होता है आपका, तैंतीस होता है। छियासठ और एक सौ दस का अंतर होता है एक सौ चवालीस, और आपका एक सौ दस और एक सौ पैंसठ का अंतर पचपन। तो आप समझ रहे होंगे कि अब आगे क्या आएगा, ग्यारह तीन बाईस, ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह चौक चवालीस, ग्यारह पाँच पचपन, अब आएगा ग्यारह चक छियासठ, छियासठ आएगा, ठीक है। इस छियासठ को हम एक सौ पैंसठ में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे तो आपका दो सौ इकतीस आ जाएगा। दो सौ इकतीस केवल ऑप्शन टू में भी है, टू ऑप्शन टू में ही है, किसी में नहीं है, तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ऑप्शन टू ही बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला प्रश्न है आपका लास्ट में, देखो अगर आपने जूलॉजी पढ़ी होगी, जंतु विज्ञान, तो आपको ये अच्छे से पता होगा। चूहा जो है वो आपका कृंतक वर्ग के अंतर्गत आता है और मगरमच्छ सरीसृप प्राणी। यार ये समझ लो, चूहा जो है वो आपका कृंतक कृंतक प्राणी है और मगरमच्छ जो है वो आपका सरीसृप के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन टू बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन वन तो किसी हालत में नहीं होगा क्योंकि शाकाहारी, और जल भी किसी मतलब वो नहीं होगा, ठीक है, तो स्तनपायी भी नहीं, तो ऑप्शन टू ही बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो ये थे आपका SSC GD, जो कि आपके रीजनिंग के प्रश्न थे, SSC GD में पूछे गए थे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।